हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे सूर्य मंगल और बुध की युति के बारे में। सूर्य मंगल और बुध की युति अगर कुंडली में होती है तो इसके क्या इफेक्ट्स होते हैं। सूर्य को ज्योतिष में कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास, इच्छा शक्ति, आत्मा, पिता, आपकी पर्सनैलिटी, आपकी vitality, optimism, authority, name fame, brightness, light का कारक माना गया है। सूर्य जो है कालपुरुष कुंडली के प्रथम भाव में उच्च का होता है, सप्तम भाव में नीच का होता है। इसको दशम भाव का कारक भी माना जाता है, इसलिए सूर्य का संबंध आपके करियर से भी होता है। बुध को ज्योतिष में बुद्धि का, communication skills, speech, hands, logic, analytical skills, calculation, education, business, trading, language का कारक माना गया है। मंगल को ज्योतिष में साहस का, स्फूर्ति का, गुस्से का, अग्नि का, रक्त का, शक्ति का, जो आपकी मैस्कुलाइन पावर होती है उसका कारक माना गया है। मंगल जो है सेनापति है, योद्धा है, कमांडर इन चीफ है। मंगल आपके पैशन को, आपकी स्ट्रेंथ को, आपकी फाइटिंग एबिलिटी को, आपकी जो टेक्निकल नॉलेज है उससे भी संबंधित होता है, टेक्निकल एजुकेशन। ये वीपन जो शस्त्र होते हैं उसका भी कारक है। ये जो युति होती है सूर्य मंगल बुध की युति, बहुत ही स्ट्रॉन्ग योग होता है अगर कुंडली में ये योग है तो, बशर्ते कि सभी प्लैनेट्स जो है स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, स्ट्रॉन्ग स्ट्रांगली प्लेस्ड होने चाहिए, यानी कि किस भाव में है, किस राशि में है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ ही इनके ऊपर अदर प्लैनेट्स का इन्फ्लुएंस क्या है। तो अगर ये युति आपकी कुंडली में स्ट्रॉन्ग है तो ये जातक को एक सफल व्यक्ति बना सकती है, अपने क्षेत्र में जातक सफलता प्राप्त करता है। ये जो योग है जातक को आक्रामक, अधिकारपूर्ण वाणी प्रदान करता है। इस तरह के जो जातक होते हैं ये बहुत ही प्रोफेशनल होते हैं, अधिकारपूर्ण इनका व्यक्तित्व होता है, अथॉरिटेटिव कम्युनिकेशन होता है।
सूर्य जो है अथॉरिटी का कारक है, मंगल जो है अग्रेशन का कारक है और मरकरी जो है कम्युनिकेशन का कारक है। ये जो जातक होते हैं जिनकी कुंडली में सूर्य मंगल बुध की युति होती है, ये गोल ओरिएंटेड होते हैं। इनका हर काम जो है गोल ओरिएंटेड होता है, चाहे वो वाणी से संबंधित हो, चाहे राइटिंग से संबंधित हो, कोई भी हो, वो बोलते हैं तो भी उसमें कोई उद्देश्य होता है, वो लिखते हैं तो भी उसमें कोई उद्देश्य होता है, वो वो कोई काम करते हैं उसमें भी कोई उनका उद्देश्य होता है और जिसे वो प्राप्त करने में सफल होते हैं। क्यों सफल होते हैं? क्योंकि यहाँ पे आत्मशक्ति, साहस और बुद्धि तीनों का संगम है और इसीलिए वो अपने हर कार्य में सफलता प्राप्त करते हैं। इस तरह के जो जातक होते हैं, इस तरह की युति युति जिनकी कुंडली में होती है, वो जो जातक होते हैं ये किसी भी सिचुएशन पे कंट्रोल कर सकते हैं। इनकी वाणी इतनी प्रभावशाली होती है कि ये अपनी वाणी के द्वारा किसी भी स्थिति को कंट्रोल में कर सकते हैं, किसी भी चुनौती का सामना कर सकते हैं, किसी भी पजल को सॉल्व कर सकते हैं, किसी भी इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं। इवन वो इतने एक्सपर्ट होते हैं कि किसी भी हथियार हथियार को बना सकते हैं, हथियार बनाने में भी काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं। इस तरह की जो जातक होते हैं वो बहुत ही बोल्ड होते हैं, करेजियस होते हैं, क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि जो मंगल है और बुध है, ये दोनों ही थर्ड हाउस के कारक होते हैं। थर्ड हाउस का संबंध आपके हाथों से होता है, इसलिए इनके हाथों में जो है बहुत जादू होता है। ये जो भी लिखते हैं, जो भी करते हैं, ये मतलब जो भी लिखेंगे तो वो भी जो है इनके गोल ओरिएंटेड होता है, उसमें कोई मैसेज होता है, मतलब मीनिंगफुल होता है। बहुत ही लिखते भी हैं तो बहुत ही बढ़िया होता है। उसमें भी आपको अग्रेशन, अथॉरिटी ये सब देखने को मिलेगा इनकी राइटिंग में भी। इस तरह के जो जातक होते हैं ये बॉर्न लीडर होते हैं, जन्मजात नेता होके गुण होते हैं इनमें। और इनकी जो स्पीच होती है वो काफ़ी अग्रेसिव और असर्टिव होती है। मीन्स ये ये इस युति वाले जो लोग होते हैं ये बहुत ही कन्विंसिंग होते हैं। वो ये अपनी बातों से किसी को भी प्रभावित कर लेते हैं और व्यक्ति इनकी बातों से पूरी तरह से सहमत भी होता है। इतनी इफ़ेक्टिव इनकी स्पीच होती है।
इनके अंदर जो मैथमेटिकल स्किल्स होती है ये भी गजब की होती है। कैलकुलेशन जो स्किल होती है, रिस्क कैलकुलेट करने में भी माहिर होते हैं। इसलिए जो इस युति वाले जातक हैं वो बहुत अच्छे इंजीनियर, कमांडर इन चीफ, ये ग्रेट एक महान योद्धा भी होते हैं। इस तरह की युति वाले जातक जो होते हैं वो सिर्फ जीतने के लिए ही समझ लीजिए पैदा होते हैं, वो हारना तो जानते ही नहीं हैं। ये लोग जो होते हैं बहुत ही पॉजिटिव माइंड और बहुत ही होपफुल, ऑप्टिमिस्टिक नेचर के होते हैं। ये जो योग है जातक को बहुत ही तेज़ी से कोई भी डिसीज़न लेना, कोई भी निर्णय लेना हो, कोई भी थिंकिंग स्किल्स जो होती है बहुत ही फास्ट थिंक एंड एक्ट, इस वाला इस तरह का एटीट्यूड देते हैं। तो इस तरह के जो लोग होते हैं जनरल हो सकते हैं मिलिट्री में, और स्पोर्ट्समैन हो, हो सकते हैं, और कोई गेम शो में कोई कंटेस्टेंट जैसे होता है, लॉयर जो होते हैं, आईपीएस हो सकते हैं इस तरह के लोग, आईपीएस अधिकारी, पुलिस अधिकारी, मिलिट्री ऑफिसर। सूर्य मंगल बुध की युति वाले जातक जो होते हैं इनके अंदर जो एडमिनिस्ट्रेशन स्किल्स होते हैं वो भी बहुत गजब की होती हैं, या कहें कि ये जो होते हैं बॉर्न एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं। और इनके फादर भी जो है वो बहुत अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर होते हैं, अथॉरिटेटिव होते हैं। इनके फादर जो है कमांडर इन चीफ, एक किंग लाइक उनकी पर्सनालिटी हो सकती है, इंजीनियर हो सकते हैं। ये जो कंजक्शन है ये जातक को बहुत अच्छी टेक्निकल नॉलेज देता है, टेक्निकल स्किल्स होता है, देता है फादर को भी और नेटिव को भी। सूर्य फादर है यहाँ पे, क्योंकि जातक की कुंडली में योग बनता है तो जातक के अंदर भी टेक्निकल स्किल्स होती हैं। इस तरह के जो जातक होते हैं वो बहुत अच्छे हंटर भी होते हैं, शिकारी। इनके फादर भी बहुत अच्छे हंटर होते हैं। वो कहते हैं ना फादर का डीएनए बच्चे में आता है, तो वही गुण जो है संतान में भी, जातक में भी होते हैं। मतलब ये इतने अच्छे शिकारी होते हैं कि बिना किसी हथियार के भी ये शिकार कर लेते हैं। या उसी समय क्योंकि मैंने बताया इनके हैंड्स जो है बहुत पावरफुल होते हैं, तो ये तुरंत ही कोई हथियार बना के कोई लकड़ी से बहुत शिकार कर लेते हैं।
ये जो जातक होते हैं, कोई भी काम होता है वो बहुत ही अच्छी तरह से और सक्सेसफुली करते हैं। ये लोग बहुत ही कमिटेड होते हैं और कन्विंसिंग होते हैं, परसुएसिव भी होते हैं। मतलब किसी से भी अपनी बात मनवा लेते हैं, किसी भी तरह से अपना काम करवा लेते हैं। और ये अगर किसी को एक कमिट कर दे तो ये मतलब पूरी तरह से उसको निभाते, बहुत ही प्रॉमिसिंग नेचर के होते हैं। लेकिन अगर किसी से इनका छत्तीस का आंकड़ा हो जाए तो फिर ये उसको छोड़ते भी नहीं हैं। ये जो जातक होते हैं ये बहुत ही साहसी होते हैं, स्फूर्तिवान होते हैं। और कभी-कभी क्योंकि यहाँ पे अग्नि तत्व की अधिकता हो जाती है, सूर्य भी एक फायरी प्लैनेट है, मंगल भी एक फायरी प्लैनेट है, तो यहाँ पे क्या होता है कि फायर ज़्यादा हो जाती है, अग्नि अधिक हो जाती है, तो इस कारण से इस युति वाले जातक कभी-कभी बहुत ही ज़्यादा क्रूर भी हो जाते हैं और मीन टेंडेंसी के भी हो जाते हैं। ये युति वाले जातक जो है अपने सभी जो लाइफ के गोल हैं वो अपने लीडरशिप क्वालिटी से, अपनी मैनेजमेंट स्किल से, अपने करेज से, अपनी विल पावर से, अपनी इंटेलिजेंस से, अपनी कम्युनिकेशन स्किल से प्राप्त कर लेते हैं। अधिकतर ये जो इनकी समस्याएँ होती है, जो भी प्रॉब्लम ये लाइफ में फेस करते हैं, जो भी चैलेंजेस ये फेस करते हैं, जो भी गोल्स इनके होते हैं, वो अधिकतर ये अपनी ना वाणी के माध्यम से सुलझा लेते हैं। इनकी वाणी इतनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है, इतनी ज़्यादा प्रभावपूर्ण होती है कि बहुत सारे काम तो ये सिर्फ अपने कम्युनिकेशन स्किल से ही सुलझा लेते हैं। इनका जो ऑरा होता है, इस तरह के लोगों का जो ऑरा होता है वो इतना प्रभावपूर्ण होता है कि ये जहाँ जाते हैं, मान लीजिए कहीं पे कोई समस्या हो गई, इनको भेजा गया, तो मतलब इनके जाते ही वो अपने आप ही ख़त्म हो जाती है कि हाँ भाई ये सुलझाने आ गए, तो मतलब अपने आप ही प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती हैं। इतने ये कैप्टिव कैप्टिवेट होते हैं ये लोग। सो फ्रेंड्स, ये थी सूर्य मंगल बुध की युति के फल। हाँ, एक बात और, इस युति वाले जातक जो होते हैं ये ये अपने आप को एक ब्रांड की तरह स्थापित करते हैं। मीन्स इनका जो, जैसे आपने देखा होगा कि किरण बेदी जी की कुंडली, किरण बेदी जी को देखा जाए तो एक तरह से एक वो यूनिक पर्सनालिटी है। उनकी कुंडली में भी ये योग बनता है, आप देखिएगा। जैसे कि सम्राट अशोका, सम्राट अशोक के बारे में तो सभी जानते हैं कि वो भी एक अपने आप में एक ब्रांड है, एक यूनिक पर्सनैलिटी है। तो ये योग जो है व्यक्ति को एक यूनिक पर्सनैलिटी देता है, व्यक्ति को एक ब्रांड बना देता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम से मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.